Hello civil engineers, welcome to Civil Construct. Guys, आज हम लोग बात करने वाले हैं ये जो टॉपिक है Drawing Management के बारे में। देखो, हम लोगों की ये जो कंप्लीट सीरीज है इसमें हम लोग वन बाय वन स्टडी कर रहे हैं। मैंने आप लोगों को ऑलरेडी जनरल डिटेल्स के बारे में पार्ट वन में बताया है। सेकेंड पार्ट में हम लोगों ने स्टडी किया है Drawing Reading. मैंने आप लोगों को particular two projects bungalow and high rise project के दो केस स्टडी के साथ में प्रोजेक्ट्स बताए। थर्ड हम लोगों ने Submission Drawing ऑलरेडी स्टडी किया हुआ है। अब ये फोर्थ जो पार्ट है हम लोगों का है Drawing Management. अब ये Drawing Management भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग एक क्लाइंट है, सपोज कीजिए आप एक क्लाइंट है, तो आप ये क्लाइंट के पास में आप लोगों को क्या है, कंसल्टेंट है, आप लोगों को आरसीसी है, आरसीसी के लिए आर्किटेक्ट कंसल्टेंट है, आर्किटेक्ट कंसल्टेंट के साथ में आरसीसी कंसल्टेंट हो गए, आरसीसी कंसल्टेंट के साथ में आप लोगों को डिफरेंट कॉन्ट्रैक्टर्स हो गए, डिफरेंट कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, एंड डिफरेंट कॉन्ट्रैक्टर्स के साथ में आप लोगों को क्या है, अदर डिपार्टमेंट्स भी है, क्वालिटी डिपार्टमेंट है एंड जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं आपको डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में बिलिंग डिपार्टमेंट है और टेंडरिंग डिपार्टमेंट्स है, ये सब डिपार्टमेंट में भी आप लोगों को ड्राइंग ये जो है सबमिट करना है। तो अब ये ड्राइंग को अगर आप लोगों को सबमिट करना है तो ये ड्राइंग की मैनेजमेंट भी बहुत ज़रूरी है। आप लोगों को कौन से रिविजन्स आए ये भी बहुत मैटर करता है, क्योंकि आप लोगों की जो ड्राइंग है, आप लोगों को एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट्स में, आप लोगों को प्रोजेक्ट्स में डिफरेंट ड्राइंग्स रिलीज होती है। अब समटाइम्स क्या होता है, बीच में चेंजेस भी होते हैं, तो फर्स्ट सपोज कीजिए आर जीरो था, देन आर वन है, ऐसे कर करके आप लोगों के आर सिक्सटीन फिफ्टीन भी रिविजन्स हो सकते हैं, but generally R two R three revisions ही होते हैं, इसके बाद में रिविजन्स नहीं होते अगर प्रॉपरली स्टडी किया हुआ है। तो ये जो रिविजन्स होती है हम लोगों की ड्राइंग्स जो होती है, ये ड्राइंग को प्रॉपर मैनेज करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज हम लोग जो स्टडी करने वाले हैं Drawing Management के बारे में, इसमें हम लोगों के चार टॉपिक्स हो गए, हम लोग वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो चलिए गाइज ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइज हम लोग सबसे पहले समझते हैं कि ड्राइंग की स्टेजेस क्या होती है, डिफरेंट डिफरेंट ड्राइंग। देखिए डायरेक्टली हम लोग जीएफसी ड्राइंग जो होती है, GFC good for construction, site पे कंस्ट्रक्शन के लिए इनिशियली डायरेक्टली ड्राइंग नहीं आती, इसके बैकग्राउंड में भी बहुत सारा प्रोसेस होता है, ये प्रोसेस आप लोगों को समझना भी इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि ये बैकग्राउंड में क्या-क्या हम लोगों के स्टेजेस होते हैं ड्राइंग के। कॉन्सेप्चुअल और सीमेटिक डिजाइन, अगर मैं आप लोगों को बताऊं कॉन्सेप्चुअल सीमेटिक डिजाइन होता है, आप क्लाइंट है एंड क्लाइंट ने आर्किटेक्ट को अप्रोच किया हुआ है कि हम लोगों का ये इनिशियली ये प्रोजेक्ट है और सपोज करो हम लोग ये प्रोजेक्ट की प्लानिंग कर रहे हैं। इनिशियली क्या होता है, कॉन्सेप्चुअल सीमेटिक डिजाइन होती है। देन ये अगर आप लोग, अगर क्लाइंट ने अप्रूवल दिया हुआ है, देन डिजाइन डेवलपमेंट में जाते हैं। हम लोग का सेकेंड स्टेज होता है डिजाइन डेवलपमेंट, इसमें हम लोग प्रोजेक्ट के जो भी स्ट्रक्चर है उसकी डिजाइन करते हैं। एंड अगर ये सेकेंड स्टेज कंप्लीट होने के बाद में होता है डिजाइन डॉक्यूमेंटेशन। ये हम लोगों का थर्ड स्टेज होता है डिजाइन डॉक्यूमेंटेशन। हम लोग आगे भी ये स्टडी करने वाले हैं। एंड डिजाइन डॉक्यूमेंटेशन अगर हम लोग का कंप्लीट हो गया, प्रोजेक्ट फाइनलाइज हो गया है, तो देन आप लोगों को वेंडर्स जो है वो फाइनलाइज करने रहेंगे। तो वेंडर्स के लिए आप लोगों को क्वांटिटीज कैलकुलेट करनी रहेगी। सिविल कॉन्ट्रैक्टर है तो सिविल कॉन्ट्रैक्टर का कितना हम लोगों को बजट निकालने के लिए, ये सब क्वांटिटीज कैलकुलेट करने के लिए आप लोगों को एक फाइनल ड्राइंग की रिक्वायरमेंट होगी। ये ड्राइंग हम लोगों की होती है टेंडर ड्राइंग। ये टेंडर ड्राइंग के हिसाब से हम लोग टेंडर फ्लोट करते हैं एंड कॉन्ट्रैक्टर्स फाइनलाइज करते हैं। अब ये सब ये फोर स्टेजेस के बाद में जब हम लोगों का एक्चुअल वर्क कंप्लीट करना रहता है, तब हम लोगों को एक्चुअल वर्क एग्जीक्यूशन के टाइम पे हम लोगों को जीएफसी ड्राइंग की रिक्वायरमेंट होती है। Good for construction, good for construction. ये ड्राइंग जो है हम लोगों को ये रिलीज होगी एंड ये ड्राइंग पे हम लोगों को साइट पे एग्जीक्यूशन करना है। आप लोगों को समझना है कि जीएफसी ड्राइंग के बेसिस पे ही आप लोगों को वर्क करना है। आप जब ड्राइंग को रिसीव करेंगे तो डिफरेंट डिफरेंट स्टैंप लगा होता है कि ये टेंडर ड्राइंग है, कॉन्सेप्ट डिज़ाइन ड्राइंग है और जीएफसी ड्राइंग्स है। तो आप लोगों को जो एग्जीक्यूशन करना है ऑन साइट, ये हम लोगों की जीएफसी ड्राइंग पे करना है। जीएफसी ड्राइंग पे आपकी जो ड्राइंग होगी, ये जो ड्राइंग होती है यहाँ पे ये जो डिटेल्स होता है, यहाँ पे एक स्टैंप लगता है एंड ये स्टैंप जो है हम लोगों का जीएफसी का होता है। तो ये आप लोगों को समझना इंपॉर्टेंट है कि आप लोगों को जो कंस्ट्रक्शन करना है जीएफसी ड्राइंग के अकॉर्डिंग ही करना है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं कि आपकी जो ड्राइंग स्टेजेस कंप्लीट हो गए तो अब नेक्स्ट आप लोगों को क्या करना है, क्योंकि नेक्स्ट जो है ये जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं, ड्राइंग होती है, ये document controller जो है, आप अगर बिग प्रोजेक्ट्स है, छोटे प्रोजेक्ट्स हो गए तो आपको जो प्रोजेक्ट मैनेजर है और जूनियर इंजीनियर्स हैं, आप लोग ये कंप्लीट ड्राइंग्स के सेट को आप लोग फॉलो कर सकते हैं, कौन सी ड्राइंग आई कौन सी नहीं आई है, ये आप लोग आइडेंटिफाई कर सकते हैं। बट जो बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं जिसमें बहुत सारे मल्टीपल प्रोजेक्ट्स होते हैं, तो वहाँ पे हम लोग एक रखते हैं document controller. अब ये document controller क्या होता है? Document controller जो होता है ये होता है, document controller का रोल होता है कि ये मैनेज करता है जो इंटेक्स जो है ड्राइंग है, हैंडलिंग करना है, स्टोरेज करना है प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन को for project related documents including its management system. Means document controller जो DC होता है, इसका वर्क होता है जितने भी डॉक्यूमेंट्स है, लाइक चेकलिस्ट है, आपको जो प्रोजेक्ट्स में चेकलिस्ट यूज हो रही है और सॉइल इन्वेस्टिगेशन की रिपोर्ट्स है, अदर डॉक्यूमेंट्स है, प्रोजेक्ट्स के कुछ जो कंसल्टेंट आए हैं उन्होंने साइट विजिट किया, कुछ रिमार्क्स दिया हुआ है, तो ये जो रिपोर्ट्स होते हैं ये जो मैनेज करता है document controller का वर्क होता है। देन document controller का वर्क आप लोगों को समझ में आ गया होगा, एक बेसिक चीज़ है, आपको समझना इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने आप लोगों को बताया है।
Then approval for construction, ending में मैंने आप लो-, आप लोगों को ऑलरेडी बताया हुआ है, अप्रूव्ड फॉर कंस्ट्रक्शन की ड्राइंग की स्टैंप लगती है तभी आप लोग वो ड्राइंग के बेसिस पे कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। अगर आप लोग समझिए कि इम्प्रॉपर Drawing Management है, तो इम्प्रॉपर अगर Drawing Management है आप लोगों को क्या-क्या प्रॉब्लम्स होगी। Results in wrong details being used on site. Suppose कीजिए, सपोज कीजिए आप लोगों का प्लिंथ वर्क चालू था, प्लिंथ वर्क में आप लोगों की एक ड्राइंग आई थी टिपिकल फ्लोर और टिपिकल फ्लोर और सपोज कीजिए फिफ्थ फ्लोर की ड्राइंग आई थी, इसका रिवीजन था आर वन सपोज कीजिए। बट आप लोगों का जब प्लिंथ वर्क कंप्लीट हो गया, माइनर मॉडिफिकेशंस हो गए, माइनर आपने क्या किया है ड्राइंग में मॉडिफिकेशन किया हुआ है। अब ये मॉडिफिकेशन के बाद में क्या हो गया, एक जो ड्राइंग है आर टू रिलीज हो गई। अब ये are to drawing release हुई तो आपको क्या करना है, are to अगर ड्राइंग रिलीज हुई है तो आपको ये जो आर वन जो सेट है, अब ये, ये जो आर वन होगा इसको सस्पेंड करना, सुपरसेडेड कर देना है, ये ड्राइंग को यूज नहीं करना है। आपको जो कंस्ट्रक्शन करना रहेगा ये आपको न्यू लेटेस्ट जो are to revision है इसके अकॉर्डिंग करना है। मीन्स आप लोगों का सपोज करो यहाँ पे आर जीरो जो हम लोगों का फर्स्ट ड्राइंग था, तो ये सब ड्राइंग आप लोगों को यूज नहीं करना है। आप लोगों को ये लेटेस्ट जो रिवीजन है, लेटेस्ट रिवीजन को आप लोगों को फॉलो करना है ऑन साइट। तो ये जो प्रीवियस जो ड्राइंग्स होती है उसको बोलते हैं हम लोग सुपरसेडेड ड्राइंग और हम लोग बोलते हैं एब्सोल्यूट ड्राइंग हो गई है। तो ये आप लोगों को समझना इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग सपोज कीजिए आप लोगों ने आर वन के अकॉर्डिंग आप लोगों ने एग्जीक्यूशन करा दिया, बट are to है तो आप लोगों को क्या है प्रॉपर एग्जीक्यूशन नहीं होगा, आप लोगों का रॉन्ग एग्जीक्यूशन हो जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारे रिविजन्स आते हैं, बहुत सारी ड्राइंग्स होती है आर्किटेक्ट की, floor wise, tender, MEP drawing, landscaping drawing, तो आप लोगों को पता नहीं रहता है कि कौन सी ड्राइंग में क्या रिविजन्स है। तो आप लोगों को फॉलो करना है लेटेस्ट रिवीजन क्या है एंड प्रीवियस जो भी रिविजन्स हो गए उसको आपको एब्सोल्यूट करना है, सुपरसेडेड करना है। ये आप लोगों को समझना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आप लोग देख लीजिए, अगर delay in work progress if drawing with improper incomplete details are used on site. अगर सपोज कीजिए इम्प्रॉपर और इनकम्प्लीट डिटेल्स होगी ड्राइंग की तो आप लोगों का डिले इन प्रोजेक्ट्स होगा। तो ड्राइंग भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Multiple number of RFI request for information, हम लोग अभी देखने वाले हैं rfi क्या होता है, Request for information क्या होता है, ये हम लोग डिटेल में समझेंगे एंड इसके मैं फॉर्मेट्स भी बताने वाला हूँ। तो rfi बहुत ज़्यादा आप लोगों के कंस्ट्रक्शन साइट से कॉन्ट्रैक्टर रेज करेंगे, क्यों? क्योंकि आपकी ड्राइंग्स में बहुत सारी मिस्टेक्स है। अगर ड्राइंग्स में मिस्टेक होगी तो क्या होगे, आपके रिविजन्स इंक्रीज होंगे। तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है ये सब चीज़ों में।
नेक्स्ट जो है, if proper drawings are not used on site it will result in poor product quality and rework on site. देखिए, अगर आप लोगों की ड्राइंग, हम लोग का जो प्रोजेक्ट्स होता है, ड्राइंग जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ड्राइंग ही प्रॉपर नहीं होगी, उसका मैनेजमेंट प्रॉपर नहीं होगा, तो बहुत सारे इश्यूज हो गए, प्रॉपर एग्जीक्यूशन ही नहीं होगा, डिले होगा, अननेसेसरी डिलेज हो गए, और जो वर्क हो चुका है वो भी रॉन्ग हो जाएगा। तो रीवर्क भी होगा, साथ में क्या होगा, रीवर्क भी होगा। अगर रीवर्क हो गया तो क्वालिटी भी मेंटेन नहीं होगी। तो आप लोगों को ये ड्राइंग का मैनेजमेंट जो है, Drawing Management बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड ये प्रॉपरली रिकॉर्ड रखना भी इंपॉर्टेंट है। तो ये Drawing Management आप लोगों को इंपॉर्टेंट है, तो समझ में आ गया होगा क्यों आप लोगों को ये ड्राइंग का मैनेजमेंट इंपॉर्टेंट है। सो गाइज, हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं ड्राइंग नंबर्स के बारे में। Drawing number shall be finalised prior to start the drawing drafting work for the particular projects. Drawing number format shall be pre-approved from the design team for the respective project. देखिए, आप लोगों की एक प्रोजेक्ट होगा तो एक प्रोजेक्ट में एक सर्टेन कोड, ड्राइंग के जो नंबर्स हो गए वो कोड के अकॉर्डिंग हो गए, लोकेशन से अकॉर्डिंग हो सकता है, नंबर ऑफ प्रोजेक्ट्स के अकॉर्डिंग हो सकता है। तो ये ड्राइंग की नंबर्स जो होती है एंड वो नंबर के बेसिस पे ही कंसल्टेंट जो होते हैं, आरसीसी कंसल्टेंट के पास में बहुत सारे वर्क होते हैं, तो वो लोग ध्यान नहीं रख सकते कि कौन से प्रोजेक्ट नेम के अकॉर्डिंग नहीं चलेंगे। तो एक पर्टिकुलर ड्राइंग के नंबर्स जनरेट होते हैं, वो ड्राइंग के नंबर्स आप लोगों को क्या करना है, प्रॉपर जो आप लोग क्लाइंट है, क्लाइंट में जो डिज़ाइन टीम होगी उससे आप लोगों को कंसर्न करना है, आप लोगों को उसको फाइनलाइज करना है एंड उसके अकॉर्डिंग ड्राइंग के जो इनिशियली होता है वो नंबर को फाइनलाइज करना है। Quality check for drawing management, अभी ये क्वालिटी चेक से क्या है ये हम लोग देख सकते हैं। Prior to share the drawing with control contractor PMC, ensure that the drawing details are maintained in drawing register. अब आप लोगों को क्या है, अगर कोई भी ड्राइंग आप लोग रिलीज कर रहे हैं तो ड्राइंग रिलीज करने से पहले क्या है, आप लोगों को क्या है प्रॉपर drawing register भी मेंटेन करना है। तो मैं आप लोगों को ड्राइंग का रजिस्टर का फॉर्मेट भी अभी आगे बताने वाला हूं कि किस टाइप से आप लोगों को ड्राइंग के रजिस्टर का फॉर्मेट है ये आप लोगों को फॉर्मेट में फॉलो करना है आप लोगों को ऑन साइट। एंड कभी भी आप लोग कॉन्ट्रैक्टर और पीएमसी को अगर आप लोग ड्राइंग इशू करते हैं तो वहां पे आप लोगों को साइन ऑफ जरूर लेना है। साइन लेना है कि आप लोगों ने R one, R two, R three, R zero जो भी आप लोगों ने रिवीजन दिया हुआ है, तो ये रिवीजन कब दिया हुआ है ये आप लोगों को कॉन्ट्रैक्टर और पीएमसी से आप लोगों को साइन ऑफ करना है। ये होता क्या है ऑन साइट, जब आप लोगों ने सपोज कीजिए आप लोगों ने आर वन जो ड्राइंग है ये आप लोगों ने कॉन्ट्रैक्टर को इशू कर दिया है, बट सपोज कीजिए कॉन्ट्रैक्टर ने क्या है आर जीरो से ही वर्क कर दिया अगेन, बट तो आप लोगों के पास अगर साइन ऑफ होगा तो आप लोगों के पास एक डॉक्यूमेंट होगा फाइट करने के लिए कि हम लोगों ने ड्राइंग दिया था, आप लोगों ने गलत एग्जीक्यूशन किया है। अगर आप लोग डॉक्यूमेंट्स फॉलो नहीं करेंगे तो ओरल कम्युनिकेशन में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती है। तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है कि किस टाइप से आप लोगों ने जब भी ड्राइंग दिया है तो आप लोगों को साइन ऑफ और डॉक्यूमेंट मेंटेन करना है एंड इसका भी आप लोगों को प्रॉपर फॉर्मेट है ये मेंटेन करना है। All the site engineer should have the latest revision on site, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोगों को ओल्ड ड्राइंग साइड पे नहीं रखना है, उसको आपको डिस्कार्ड कर देना है, ड्राइंग रखना ही नहीं है। जो लेटेस्ट ड्राइंग है वही आप लोगों को साइड पे फॉलो करना है। Prior to issue the revised drawing, ensure that the previous revision is superseded and taken back from the contractor. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये देखिए, ये बहुत छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं, बट आप लोगों को ये सब ऑन साइट इंप्लीमेंट करना है, कंस्ट्रक्शन साइट पे इंप्लीमेंट करना है। अगर आप लोगों की छोटी साइट्स है तो यहाँ पे क्या है, इंप्लीमेंट नहीं होता है। किसी ने अगर सपोज करो मेन प्रोजेक्ट मैनेजर है, उन्होंने ड्राइंग दे दिया तो साइट पे एग्जीक्यूशन हो जाता है, बट डॉक्यूमेंट्स मेंटेन नहीं होते हैं। आप लोगों ने सपोज करो ओल्ड जो रिवीजन आर जीरो था एंड उसके बाद में सपोज आर वन आया है, तो इसको क्या है सुपर शेडेड करके ये ड्राइंग को कलेक्ट करना है। कलेक्ट करने के बाद में ही आप लोगों को क्या है न्यू जो रिवीजन होगा वो आप लोगों को रिवीजन जो है कॉन्ट्रैक्टर को देना है। आर वन ड्राइंग जो है आर वन रिवीजन का सबसे पहले आर जीरो को कलेक्ट करना है, उसके बाद में ही न्यू रिवीजन की ड्राइंग देना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग ऐसा फॉलो नहीं करेंगे तो आपको इन फ्यूचर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो सकती है। All super shaded drawing should be marked with super shaded stamp. मैं ऑलरेडी आप लोगों को बताया हुआ है, good for construction, tender drawing, super shaded stamp, ये सब आप लोगों को फॉलो करना है ऑन साइट एंड ये सब फॉलो करके आप लोगों को रखना है। Next, all super shaded drawing should be stacked properly, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। Ensure that no drawing shall be used in soft copy on site. देखिए ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि आप लोगों को जो सॉफ्ट कॉपीज हैं, ये सॉफ्ट कॉपी से आप लोगों को वर्क नहीं करना है। मैक्सिमम अभी जो मोबाइल्स है, मोबाइल में हम लोगों की सॉफ्ट कॉपीज होती है एंड हम लोग सॉफ्ट कॉपी से क्या है, सॉफ्ट कॉपी होती है D W G file and D W G file से हम लोग एग्जीक्यूशन कर देते हैं। अब यहाँ पे क्या होता है, हम लोगों को जो सॉफ्ट कॉपीज होती है, ऐसा जरूरी नहीं है कि हर बार हम लोगों के पास में लेटेस्ट सपोज कीजिए आर वन रिवीजन रिटर्न है सॉफ्ट कॉपी में, बट जो हार्ड कॉपी होती है आर वन की, जो हार्ड कॉपी होती है, इसमें हार्ड कॉपी में एक्चुअल डेटा होता है। आर वन आपके पास में सॉफ्ट कॉपी भी है एंड आर वन आपके पास में हार्ड कॉपी भी है। समटाइम्स क्या होता है, ये हार्ड जो कॉपी होती है वो फाइनल होती है, सॉफ्ट कॉपी क्या होती है आर वन, जो हम लोग वर्क करते रहते हैं, जो भी आरसीसी कंसल्टेंट है तो सॉफ्ट कॉपीज बनती है, तो आपको सॉफ्ट कॉपी पे वर्क नहीं करना है। समटाइम्स क्या होता है स्केल नहीं गिवन होते हैं, समटाइम्स ड्राइंग को हम लोग डायरेक्टली जो हम लोगों ने ड्राइंग देखा मोबाइल में एंड एग्जीक्यूट कर दिया, तो इसमें क्या होता है मिस्टेक्स होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। तो आपको ऑन साइट कभी भी हार्ड कॉपी से ही वर्क करना है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड आप लोगों को ये फॉलो करना है, स्ट्रिक्टली फॉलो करना है ऑन साइट। अगर आप लोग हार्ड कॉपी से ऑन साइट वर्क करते हैं तो आप लोगों के चांसेस हो जाएंगे कि माइनर आप लोगों की मिस्टेक्स होगी। सॉफ्ट कॉपी में आप लोगों को जो मोबाइल में देखने का जो हम लोगों का वे होता है वो बहुत अलग होता है एंड हार्ड कॉपी को रीड करने का वे बहुत डिफरेंट होता है। तो आप ट्राई कीजिए हमेशा हार्ड कॉपी ही साइड पे फॉलो कीजिए। हाँ, माइनर कुछ चीज़ें हम लोगों को कन्वीनियंट होता है सॉफ्ट कॉपी में ड्राइंग रीड करने के लिए, बट एक्चुअल जो एग्जीक्यूशन के लिए आप कीजिए, ट्राई कीजिए हार्ड कॉपी से ही एग्जीक्यूशन कीजिए। तो ये सब बेसिक पॉइंट है गाइज आप लोगों को ड्राइंग से रिलेटेड, Drawing Management से रिलेटेड आप लोगों को साइड पे फॉलो करना है। Thank you so much civil engineers for watching this video. ये बेसिक पॉइंट है एक Drawing Management में ऑन साइट आप लोगों को फॉलो करना है। ये एक बेसिक बेसिक पॉइंट्स थे बट इंपॉर्टेंट है आप लोगों को साइट पे इंप्लीमेंट करने के लिए। सो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं गाइस।